ओम वंदेगा मातर मित्रो आज हम आपको एक व्यायम पे वीडियो देने जा रहे हैं यह व्यायम मल्टीपल है मित्रो यह आपके करदन की चर्वी को कम करेगा गर्दन के दर्द को भी ठीक करेगा आपके कंदे की चर्वी को भी कम करेगा आपके चेस्ट की चर्वी को बैलें मितारो, यह बात जान लीजी जो व्यायम होता है, यह उससे चहली तरीके से भी आप करते हैं, तो आपके बॉर्डी को upon the body fat को balance करेगा, और शाथ आयके Joint पह्तार什麼 k cabin a 주ரGeo up Augustấy चछ लों कोई व्यायाम नहीं कर पाते हैं जो कहते हैं कि अश्य व्यायाम नहीं होता है ये नहीं कर पाते ये नहीं करации व्यायाम हो पाएगा विजन बढ़ा आपके मुर्ठे नहीं यह बिल्कुर भी बहुत ज़्यादा समस्चा है, तो हमारी प्लेश चलन चलन व्यायम है, डिस्क्रप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, उसमें हमने शुरुआत के तीन वीडियो जो दिये ना, उस सुक्ष में आपके ही दिये, अपन सुक्ष व्यायम को करेंगे अमित्रो तो आप धिरी धिरी अपने सारे अंगों को, हमने पूरे अंग कैसे मोड़े जाएं, एक एक अंग, सर से लेकर पैर तक, पूरा कैसे कैसे मोड़ा जाएं, हमने पुष्तार से बताएं, आप देखेंगे, करेंगे, तो आपका बड़ी मोड़े लगेगा, फिर आप धिरी ध करने से पहले एक चीज और बता दो मित्रों अक्सर आपक स्वास्तनियम का पालन नहीं करते हैं तो इस व्यायम को को और को आपको क्या करना चीज़ है दुरबुंध तेल हात पर नीदीजिए मैं घी डालती हूं अक्सर मैं नाक में घी डालके भी दिखाया स्वास्तनियम प् पर दिखाना और थक स्वायम को सुरू करते हैं इस स्वायम को सुरू करने से पहले जैसा कि मैंने बता दिया है गर्दन, पीट, सारे दर्द में आरण देता और व्यायम जब आप करेंगे तो कपड़े ढ़ले पहने क्योंकि मेरे जो कपड़े आप देखें तो थोड़े की आधने के लिए मैं पहनते हूँ हमावल है और उतना टाइप नहीं है पर ये जो लाटाई होता था ना उसको कपड़े होता है यह house in the तो मित्रों आप धीले ढ़ले कपड़े पहने के गयायम करें कुर्था पजामा जैसे कपड़े आप पहने जिसमें कमर में लास्टिक हो ना हो नाड़े से बांथे उसको और लास्टिक हो तो बहुत लूज होता कि आपका पेड़ भी ठीक से मुव्मेंट कर सकें और यह तो कह कपड़ा पहनना चाहिए एक कमर पेड़े चलिए अब आपको बताने के हैं जो हम ब्यायम बताने जा रहे हैं उसको कैसे करना है उससे पर इसको चेक कैसे करेंगे अपने बॉड्य को चेक करना है जो आप हात ऊपर ले और इसको आप ऐसे चख करेंगे, आपका कितना भी बजन बढ़ा है, कितना भी फ्लक्सिबल नहीं है, उसमें भी आप थोड़ा बज चुप पाएंगे, जितना आप चुप पाएंगे, उतना आपने आपको चेक करना है, या आपको चख करना, व्यायम करने से पहले भी चख क पाएंगे, और दूसरे दिन आप वापिस देखेंगे, तो याम के पहले आप इतना नहीं कर पाएंगे, थोड़ा और कर पाएंगे, तो या आप नापेंगे आपको पता चलेगा, चलिए, और इसका अंतिन क्या होता मित्रों, इसका पूरा कहां जाके होगा ये, ऐसे आप पाएंगे अकर पता है, अपनी चलाने वाले होते है, उतना आपका बॉड़ी भी जिद्दी होता है, तो ध्यान रखे, मन की थोड़े अकरद कम कर दीजिए, तक आपके बॉड़ी में जल्दी फ्लक्सिविल्टी आ जएँ, तो चलिए, अब हम आपको आगे व्यायम बतात आपको हाथ सबसे पहले से बांध लेने हैं और आपको अपनी गर्दन एक जो आंखें है गर्दन को भी मोमेंड नहीं देना है यह वयायम है वयायम पूरा एसा है मित जो हम आपको बताने जा रहे हैं। ये गर्दन एक जी के स्थिरेगी और बागी नीचे का बड़ी आपकी गर्दन स्थिर रहेगी, मैंने का गर्दन स्थिर रहेगी, गर्दन ब्ल Congle movement नहीं करेगी, यह शुरूअत आपकी ऐसे होगी, आप कित Vienna भी मोटे हैं, आप ऐसे maybe vive कर सकते हैं, आपको सिर्फ कंधे Ну!」 आप कंध के साथ आपका जो दिये को कमर का भागती 매घ हो रहा है तो कंधे और कमर यह कमर के नीचे के सभी कर रहे जो जो पूर्शन है क्लिए यह तो पूर करें हमगे क्लिके देखिए चाहिगे को अब यह आप जो कर रहे हैं यह आप पैसा करेंगे पूरा देख लिजिए आप आराम से देखेंगे और जो मोटे-मोटे भी कर पाएंगे जिनके flexibility नहीं भी कर पारे हैं अब उसके बाद यह आप कर रहे हैं तो धीरे-धीरे आपकी flexibility बड़ेंगे उसको आप थोड़ा-थोड किति यूशे अब कितना आगे बढ़ गया है अब यह देखिया अब देख्यों अब देख्येगे तो मेरे कंधे जो हे ना मरी चीन के पर तीक है। पेले कंधे में यहां रखने यह अब あの चीन के नच आने लगके तो धिरी civic पढ़तय जाते हैं और यह गति पकड़ता जाता है जाता है अहुझार है आजया वी नहीं सानस होगा को बता दू अगे आते हैं सांस भर जाते हैं सैट जाते हैं साइटे हैं साथ जो यह भाल जो करतेफें ज sharina क नहीं तो टंक करनें जाएंज कुर्ण हम बैठके कपालभात खली पेट करें पूरा बोड़ी ला रहे हैं इसलिए वह पूरा कपालभाती वाला काम नहीं करता पर सांस की कहती है तो मैं उससाबस आपको बता रही थी तो चलिए अब आपको उसको ठीक से करना है सांस यह छुट गई यह भर गई और यह कर दो कर दो कर सकते हैं यह आपके बड़ी में स्टैमिना कितना है आपकी जरूत कितनी जल्दी अपने बड़ी को कम करना चाहते हैं यह आपके उपर डिपेंट करता है पर हां चितना किलो वजन है एक्स्ट्रा है आपका उतना मिनिट पकड़ लीजिए यानि कि आपका एक किलो वजन जाए तो एक मिन पकड़िए दस किलो वजन जाता तो दस मिन पकड़ना है आपको यह कर लीजिए और आप रुकेंगे थोड़ा ऐसे आप इस तरह करेंगे उस जिसमें आपके चस्ट की चर्वी बैलंस आएगी और साथ ही आपकी कमर की घट रही अभी हम वह आपको बता रहे उसके आगे हम आपको अभी बताएंगे जो फोरा बैलंस आपको कर देगा यह थीए ठीक है अब यह भी वही है एक से जितने किलो वजन उतने मिनिट करना है ज अचा उसके बाद तरीके से इसको मैं बता दू यह देखी ऐसे गर्दन स्थिर है गर्दन सामने है ठीक है और आप यह हम कर रहे हैं अब इसमें अकसर में और बताते हैं जिसमें ऐसे बताते हैं जो ऐसे बयार करते हैं उसमें बताते हैं कि आपको गती भी बढ़ानी है यह जो हम यह बता तो इसमें कभी-कभी चकर रहाते हैं इसलिए हम आपको स्थिर्टा से बता रहे हैं गर्दन स्थिर है इसलिए इसमें आपको चकर बगर रहाने की कोई चांस नहीं है इसे हम आपको ऐसे बता दें, यह दिखिए, ठीक है, अब इसके आप गती अच्छे से बढ़ा सकते हैं, देख सकते हैं, अब कमर के नीचे का भाग नहीं हो रहा है, वो स्थिरता से खड़ा हुआ है, जो अब समय दिया पेरों पर कितना प्रेशर आता, आपकी जालमों को कितना प्रेशर मिल रहा है, आप समझ सकते हैं, काईएं तो पता चलेगा, अब यह मैंने आपको इसके तीन तरीके हम और लेंगे कमर के साथ यह जो आपके हिप यह भाग है वो भी अब मुम्मेंट करेगा कैसे यह दिखिए गर्दन सामने स्थिर है अब पहले हमने इसको स्थिर किया था हमने यह किया था अब देखो यह पूरा हिला रहे हैं ठीक है तो आपके पैर जो है ना पैर तो पहले वाला भी कर सकते हैं चलिए अब आपको वही तीनों अभ्यास इसमें बताने हैं वही तरीका है यह देखिए आप इसमें जो है ना चेस्ट को त्नी जादा गया नहीं मिलती है बर बाकि आपके कंद्य को आपके गर्दन को तो पुरा गया मिल ही रहा है आपके इस स्ठीर आपनी जीजगह पे बसुरा बाड़ी मुमेट कर रहा है और गर्दम इस इसमें हिला रहे हैं जिसको हमें कम करर ना इस वीडियो का याम सा不要 is and I will के बराबर ध्यान रहे भोजन के बाद चार गुंटे पार अब सुभे पानी पिके भी आप इसको तुरंट कर सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है ठीक है क्योंकि सुभे आपने भोजन किया नहीं है तो खाली पेठ है वैसे जठर में और आतों में विशेश कुछ होता नहीं ह है मल निफला नहीं होता है पर हां इसले हम इसको कर सकते हैं बस पानी पिके भी कर सकते हैं मैं आप इसी दो बार इसले बताई हूं आप इसी पर प्रेश्ना करते हो ति आपको कंफर्म हो जाए अब मित्रो उसके बाद आप इस अपने आपको चेक करिए अब मेरा बोड़ी वहार है हूँ आपको बता यह बहुत ही सरल है आपको थाइस को कम करें लिए और बता दू थाइस को कम करें क्लिए और पॉरा धिछ को क्म पहादा डो होगी हो कामर पहत डीजिये उसके नहीं थे जिदीन गूंत गल्फन पोर थास पर एक तर रंस के लिए क्या थाधा एड़ी नहीं उठानी है, खाली आपको सीधे थे, आपको एड़ी के दम पे टर्ण होना है, उसके बाद वैसे ही पीछे चले जाना है, अब ये आपके साइड फैट को आपके कमर से लेकर पुरा साइड को कम करने में आपकी पूरी सहता करेगा, उसके बाद वापस आप सामन सांस नोर्मल चलती रहेगा, इसमें सांस का कोई विशेज है नहीं कि हम पेट को कुछ नहीं करें, और ये व्यान जो नीचे वार में बता ही आप कभी भी कर सकते हैं, इसके लिए कोई वैल्यू नहीं है, आप भोजन से पहले करें, बातने करें, कोई इसका विधान वैसा आप कहते हैं, तो आप एसे भी कर सकते हैं, वास ये दिखिए, ये इस तरीके से, रुखना है, 2 seconds, 10 seconds, 10 seconds, क्यों कि आपकी पूरे Päranod Prist होते हैं, तो ये आपकी जान्गों की चरवी को, ये शाल से गया और अंधर से भी खिच रहा है, तो दोनों तरफ से एक काम करता है है मित्रों सब्सक्राइब यहीं है Kinardin मों हिए आपको बनागे चलेगा किस तरह लेक्त का नगा में चेस्ट कंप होती से लगा उश्य बताएगा साथ है डिस्क्रिप्शन में इंस्ट्राग्राम फेस्बूक का लिंक है जहां में आप फॉलो भी कर सकते हैं और स्वास्थनियम प्रणवेर वियान की वीडियोस हैं जिनको पालन करके आप तन्मन मस्तिश के सभी रोगों का समाधान कर सकते नंबर झालन कर सकते हैं